जय मां Kali. Welcome back to my channel Astro Shraddha Sharma. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे 8th house में केतु है तो आपके जीवन में क्या प्रभाव आएंगे। केतु 8th house में बैठकर आपके कौन से पेंडिंग कर्मास दिखाते हैं, 8th house के कारक तत्व क्या हैं, केतु के कारक तत्व क्या हैं, जब केतु 8th house में बैठते हैं तो किस तरीके की परेशानियां एक जातक के जीवन में आ सकती हैं और उन सारी परेशानियों से निकलने के लिए, उनके रिजल्ट्स को पॉजिटिव पाने के लिए आपको क्या वो रेमेडीज हैं जो करनी चाहिए। तो बात करते हैं सबसे पहले हम केतु के कारक तत्व, 8th house के कारक तत्व, और फिर हम देखेंगे कि इसका क्या रिजल्ट आ रहा है। लेकिन उससे पहले मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आगे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास इमीडिएटली आ जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का वीडियो। जो 8th house के कारक तत्व हैं वो बहुत क्लियरली बताते हैं कि 8th house आपका मिस्ट्री का हाउस होता है, house of secrecy. 8th house को कुंडली में एक मिस्टीरियस प्लेस बोला गया है। वहां सिर्फ अंधेरा है, वो एक ऐसा रास्ता है जो इतना अंधेरा है, जहां इतना गूढ़ ज्ञान है जो नॉर्मल आंखों से दिखता नहीं है। 8th house को रेक्टम प्लेस भी बोला गया है, जहां सूर्य की रोशनी नहीं जा सकती, और जिस जगह सूर्य की रोशनी नहीं जा सकती उस जगह क्या-क्या है वो आप जब वहां जाओगे तो ही आपको पता चलेगा। अब हम इसमें ये बात करेंगे कि केतु अगर 8th house में बैठेंगे तो कैसे रिजल्ट्स देंगे, क्योंकि 8th house is the house of your transformation. आपके जीवन में जो भी बदलाव आएंगे उसका कारक 8th house है। 8th house आपके गूढ़ रहस्यों की जानकारी जो आपको ऑलरेडी जीवन में जो नॉर्मल लोगों से या नॉर्मल लोगों को आंखों से नहीं दिखती हैं वो कहीं से आपको प्राप्त होती हैं। इवन आपको खुद को उसका सोर्स नहीं पता, वो भी आपका 8th house है। 8th house इसके अलावा बहुत सारी चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। जैसे अगर आप कोई बहुत, अ, किसी भी चीज़ में रिसर्च कर रहे हो, डीप स्टडी कर रहे हो, आपका 8th house इन्वॉल्व है। आप इंश्योरेंस के काम में हो तो भी आपका 8th house इन्वॉल्व है। अगर आप किसी, अ, पेंशन या फिर अनअर्न्ड मनी या फिर इनहेरिटेंस की चीज़ों को देखते हो, वो भी आप 8th house से देखोगे। अब वहां जब केतु बैठ गए, क्योंकि केतु एक astrology में केतु को बहुत इंपॉर्टेंट माना गया है, केतु कारक है क्योंकि केतु सूक्ष्मता है, और जो 8th house है, 8th house is also a house of occult. तो जो प्लेनेट है astrology के लिए, जो कारक प्लेनेट है, वो केतु को क्यों बहुत ज़्यादा महत्वता दी गई है, क्योंकि केतु बहुत सूक्ष्म चीज़ों की जानकारी रखने में सक्षम है। क्योंकि केतु बारीकी है, किसी भी चीज़ की, पतला बाल है, वायर है, केतु रूट्स है। Ketu is your karmic DNA. आपका कार्मिक जो डीएनए है ना, वो केतु है।
केतु आपको ये बताएगा पास्ट लाइफ में आप किन सारी चीजों से जुड़े हुए थे। तो जब 8th house के कारक तत्व, क्योंकि 8th house में ऑकल्ट भी आ गया, उसमें तंत्र मंत्र भी आ गया, उसमें एक ऐसा गूढ़ रहस्य भी आ गया जो दुनिया को नहीं पता है, आप ही को पता है, ठीक है, जो उसमें उस फील्ड में है जिसका 8th house activate है उसको मालूम है वो सारी चीजें। अब हम यहाँ पर हमने एक, एक सिंपल सा आइडिया ले लिया 8th house का। अब हम जानेंगे कि केतु जब 8th house में आके बैठ गए, केतु अपने कारक तत्वों को कैसे ब्लेंड करेंगे और आपका पेंडिंग कर्मा क्या था। देखिए, केतु जिस घर में बैठे हैं बहुत क्लियरली वो ये बता रहे हैं कि इस घर में बैठ करके मैं आपको एक क्लियर इंडिकेशन देता हूं कि पास्ट लाइफ में आप यही काम कर रहे थे। जिस घर में केतु बैठा हुआ है उस घर के कारक तत्वों में आप लिप्त थे पिछले जन्म में, आप वही सारे काम कर रहे थे। इसका मतलब अगर बहुत क्लियर है, अगर आपका केतु 8th house में है, आप ऑकल्ट के किसी काम में होगे, आप किसी साधना में, गुप्त साधना में होगे, आप किसी सीक्रेट मिशन पर होगे, कुछ ना कुछ आपकी लाइफ में। देखो, जो रॉ एजेंट्स होते हैं ना गवर्नमेंट के, सीबीआई में होते हैं, उनका भी 8th house activate होता है, तभी वो किसी ऐसे सीक्रेट मिशन पर काम कर पाते हैं। It's a house of secrecy. तो आप किसी एक ऐसे मिशन पर हो सकते हो पिछले जन्म में। केतु को 8th house में मिलना आपके चार्ट में एक चीज और दर्शाता है जो आपका पेंडिंग कर्म है। पहली चीज, you have not completed, you were doing those things, जो आपके 8th house के कारक तत्व हैं, आप उसमें संलग्न थे। आप हो सकता है आप ऑकल्ट में हो, हो सकता है आप किसी डीप रिसर्च में हो, आप किसी चीज़ की रिसर्च कर रहे हो, आप किसी खोज में लगे हुए थे जो आप नहीं कर पाए और आपका जो वक्त था वो समाप्त हो गया। इसीलिए केतु आपको 8th house में मिले। 8th house में जिसका केतु बैठता है उन लोगों के पास एक, एक ऐसा ज्ञान होता है, उनको खुद को ही नहीं पता होता कि सडनली ये सारी चीज़ें मुझे कैसे पता चल जाती हैं, कैसे मुझे चीज़ें आती हैं, क्यों मुझे यूनिवर्स में इतना इंटरेस्ट है। जो लोग ऑकल्ट में नहीं हैं, जो शा-, शास्त्रों को नहीं पढ़ते हैं, जो लोग ज्योतिष नहीं करते हैं, उसके बाद भी उनको एनर्जी समझ में आती है, उनको ये समझ में आता है कि कुछ होने वाला है, अभी थोड़ी देर में कुछ होगा, उनको आभास होने लगते हैं। क्योंकि केतु आपके 12th house पर फिफ्थ एस्पेक्ट डाल रहा है, तो आपको जो भी घटनाएं होने वाली हैं उसके आभास होना शुरू हो जाते हैं। तो आपको समझ में नहीं आता कि मुझे ये सारी चीज़ें आखिर पता कैसे चल जाती हैं। आपको वो केतु बताते हैं, क्योंकि पास्ट लाइफ में आप उसी तरीके की सिद्धियों में थे, आप उसी तरीके के ज्ञान को अर्जित कर रहे थे, लेकिन पेंडिंग कर्मा क्या हो गया, आपने पिछले जन्म में उस ज्ञान को हासिल तो किया, लेकिन उस ज्ञान से किसी को बेनिफिट नहीं होने दिया, आपने किसी को वो ज्ञान बांटा नहीं। तो केतु जब 8th house में आए हैं, बीवी रमन जी के चार्ट में भी केतु 8th house में है, बीवी रमन जी ने कुछ भी छिपाया नहीं, उनके जितने भी एक्सपीरियंसेस थे, जितना भी उन्होंने नॉलेज गैदर की अपने, अपने दादाजी से, अपने पिताजी से, जितना भी उनको जो, जो भी उनके घर में एस्ट्रोलॉजर्स आते थे, जिनके भी संपर्क में आए, उनसे उन्होंने जो कुछ भी सीखा वो सब कुछ लिख करके संसार को बता के गए। वो उनका विश्वास था कि उनको जो भी ज्ञान है ना सबको दे देना है। तो केतु जब 8th house में आता है तो सबसे पहली बात तो इंसान अपने उस गूढ़ ज्ञान के लिए ना बहुत ज्यादा पॉजिटिव हो जाता है कि अरे मुझे आता है, मुझे आता है, आई एम समवन स्पेशल। नहीं, केतु आपके पास आया है, आपका pending karma है कि आपको इस जन्म में इस ज्ञान को दुनिया को बांटना है, आपको अपने तक सीमित नहीं रखना है। ये सबसे बड़ा, अगर आपने ये चीज कर ली आपको किसी भी रेमेडी की जरूरत नहीं है। दूसरा, केतु जब सेकंड हाउस में होगा, आप कितनी भी कोशिश कर लेना अपने स्पाउस के साथ, आपके स्पाउस का हाउस सेवेंथ हाउस है, आपके स्पाउस से सेकंड उनका धन भाव है आपके स्पाउस का, आप कोई भी जॉइंट में एसेट क्रिएट नहीं कर सकते। एक्यूमुलेटेड वेल्थ जो होती है जॉइंट में एफडी बनवा ली, ये कर लिया, वो कर, करा लिया, मत करो, क्योंकि वो चीज़ें होंगी नहीं। ससुराल से आपको कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हमेशा फेस करने को मिलेगी। आप कितना भी अच्छा कर लो, लाख कोशिश कर लो, लेकिन आपको वहां से पीड़ा मिलेगी। केतु देखिए एक शौक होता है, सडन ट्रांसफॉर्मेशन का कारक भी केतु है। इवन केतु ने क्या किया, वो आकर के भी 8th house में बैठ गया। 8th house is also a house of transformation, उसी का हाउस है ट्रांसफॉर्मेशन का। अब यहाँ डबल एनर्जी काम कर रही है, तो जिसके जीवन में केतु 8th house में बैठा हुआ है, उस इंसान का जीवन किस चीज के लिए, जो गूढ़ रहस्य को जो अपने साथ पिछले जन्म से लेकर के आया है। मैं तो बोलती हूँ Ketu 8th house is a very good placement, बहुत अच्छा प्लेसमेंट है। अगर किसी को किसी चीज़ में रिसर्च करनी है, किसी चीज़ की रूट्स में जाना है, आप पिछले जन्म से जो ज्ञान लेके आए हो उस ज्ञान को सिर्फ और सिर्फ एक्टिवेट करने की देर है। जैसे हनुमान जी को उनकी शक्तियां ज्ञात नहीं थी, उनके अंदर कितनी शक्तियां हैं उनको पता ही नहीं था कि वो क्या-क्या कर सकते हैं, उनको उनकी शक्तियां याद दिलाई गई थी तब याद आया। ऐसे ही केतु है, केतु आपको 8th house में मिला है, वो बहुत क्लियरली डिपिक्ट कर रहा है कि आप पास्ट लाइफ से बहुत ज़्यादा रहस्यमयी जो ज्ञान है वो लेके आए हो। Only the thing is you have not tapped till today's date. जिस दिन आप उस ज्ञान को टैप करोगे, केतु 8th house वालों को ऑकल्ट में जाना चाहिए, केतु 8th house वालों को astrology में, ऑकल्ट फील्ड में रिसर्च करनी ही चाहिए, क्योंकि आपके जैसा रिसर्चर कोई बन नहीं सकता। क्योंकि केतु बहुत बारीकी है, माइक्रो लेवल पर जाके काम करता है। इतनी बारीकी में लोग ऊपर ऊपर का समझ लेंगे, लेकिन आप जड़ तक चले जाओगे, आप एकदम रूट में जाकर के ये समझ के आ जाओगे कि ये चीज क्यों है, विद लॉजिक आप सामने वाले को समझा सकते हो।
आपका सबसे बड़ा फर्ज इस जन्म में यही है। आपका जहाँ फैमिली की बात आती है, फैमिली के लिए आप केतु को देखिए, आपके सेकंड हाउस में, आपके हस्बैंड से सेकंड हाउस है, मतलब सेवन से एट्थ आपका हस्बैंड का सेकंड हाउस हुआ ना। पैसे के लिए ज़्यादा सोचिए मत कि आपका स्पाउस आपको बहुत ज़्यादा पैसे देगा या आपके साथ कुछ जॉइंट एसेट्स क्रिएट करेगा या नहीं करता, छोड़ दो, जाने दो, बिकॉज वो that is not your destiny, that is the first thing. करते हैं बहुत अच्छी बात है, आपका केतु वहाँ पर है और उसके बाद भी अगर चीज़ें हो रही है ठीक है, बट नहीं होता है तो भूल जाओ, बिकॉज आपने पास्ट लाइफ में जो भी कर्माज हैं आपके उसकी वजह से ये पॉसिबल नहीं है। 8th house में केतु है, थोड़ा सा आपको अपने गट हेल्थ का ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। केतु, क्योंकि केतु की आदत है ना श्रिंक करना, चीज़ों को सुखाता है। ऐसे लोगों को जहाँ जिन लोगों का केतु 8th house में बैठता है उन लोगों को कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हो जाती है। केतु इज अ कट, अगर केतु अफ्लिक्शन में आ जाए तो 8th house is the house of accident also. तो केतु जब 8th house में होता है तो एक्सीडेंट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, लेकिन अगर वो अफ्लिक्शन में है तो आप थोड़ा सा उस चीज़ को देखो कि अफ्लिक्शन है या नहीं। अगर अफ्लिक्शन है तो किस प्लेनेट से अफ्लिक्शन है और आप उस चीज़ की उस हिसाब से रेमेडी कर सकते हो। मंगल के साथ है, शनि के साथ है, किन के साथ वो अफ्लिक्शन में है तो वो चीज़ देखो और उसके लिए आप डोनेशन करो वो चीज़ की, ठीक है। मंगल के साथ है ब्लड डोनेट करो, शनि के साथ है कोड़ी आश्रम में जाकर के विकलांगों को जाकर के मदद करो, वहाँ जाके आप डोनेशन करो, तो that will help you a lot. दूसरा, जब केतु आपको 8th house में मिले हैं, आपका सबसे बड़ा pending karma मैंने आप लोगों को बताया कि जो ज्ञान आप हासिल करोगे वो ज्ञान आपको दुनिया के साथ साझा करना है। बहुत सारे लोगों की आदत होती है, मुझे ये चीज़ पता है, ये मैं जब चार्ट देखूंगा या देखूंगी तो मैं लोगों को बताऊंगी and I will make them astonish, करे वाह आपको कैसे पता, ये तो बहुत अच्छी चीज़ें हैं, ये तो बड़ी अच्छी हैं या ये तो बड़े अच्छे हैं, और आप किसी को, आपके स्टूडेंट्स भी हैं फिर भी आप नहीं पढ़ा रहे हो, तो वहाँ आप अपने केतु को वापस खराब कर रहे हो। या कोई आपसे पूछ रहा है ये कैसे देखते हो, ये कैसे पता चलता है, आपने उस ज्ञान को छिपा लिया, वापस आप गड़बड़ कर रहे हो अपने केतु के साथ। आपके केतु देव आपको क्लियरली इंडिकेट कर रहे हैं 8th house में मैं आके बैठा हूँ। आपको देखो केतु हीलिंग है, केतु किसी को ना हील करने की पावर रखते हैं, केतु इज अ हीलर. आप अगर किसी को हील ही नहीं कर पाओगे अपने गूढ़ रहस्य से का जो मतलब गूढ़ ज्ञान से, नॉट रहस्य, ज्ञान से अगर आप किसी को हील नहीं कर पा रहे हो, आप किसी को मदद नहीं कर पा रहे हो इस यूनिवर्स की मिस्ट्रीज रिजॉल्व करने में, आपका, आपके केतु का कोई आपने यूटिलाइज नहीं किया। वापस you have to go through that cycle, क्योंकि केतु ही एक मोक्ष कारक प्लेनेट है। और आप एक चीज समझ लीजिए, आपके केतु मोक्ष भाव में बैठे हैं, 4 8 12।
ये तीनों मोक्ष के भाव हैं। अगर केतु आपके मोक्ष के भाव में बैठे हुए हैं तो वो आपको बोल रहे हैं कि इस जर्नी में do that, just get into the salvation. आपको सेल्वेशन की प्राप्ति के लिए, आपको मोक्ष की प्राप्ति के लिए, मुक्ति की प्राप्ति के लिए ये राह मिली है। कुछ भी चीज़ अपने अंदर मत रखो, कोई भी ज्ञान अपने अंदर मत रखो। बहुत सारे लोगों की आदत होती है वो रिसर्च कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, लेकिन क्या करेंगे, दूसरों को उस चीज़ के बारे में बताएंगे नहीं। लोग परेशान हो रहे हैं, वो सोचेंगे मैं क्यों बताऊँ, आई एम वेरी स्पेशल। तो आप लोगों को सबसे अच्छी रेमेडी यही है केतु की। स्पेशली अगर हम लोग बात करें किसी भी you know एक एस्ट्रोलॉजिकल रेमेडी की, प्रैक्टिकल रेमेडी मैंने बताई, सबसे अच्छी रेमेडी है गुप्त दान, क्योंकि eighth house is the house of secrecy. आप किसी को भी uh, गुप्त दान कीजिए, किसी भी चीज़ का दान करें लेकिन गुप्त रूप से कीजिए, स्पेशली जहाँ लोगों की मदद हो, हीलिंग करो आप। गुप्त दान का मतलब ये नहीं कि जिसको जो चीज़ की ज़रूरत है आपने दे दी। आप ये सोचो जो लोग वृद्धाश्रम में हैं, केतु आपकी वृद्ध अवस्था भी बताते हैं, ठीक है। तो केतु के लिए आप वृद्ध लोगों को जाकर के उनकी जो ज़रूरतें हैं उनका ध्यान रख पाओगे बिना बताए कि आप कर रहे हो, तो वो आपके केतु को बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ देंगे। केतु आपकी जड़ें हैं, आपके आगे वाली जनरेशन है। आप जिस तरीके से अपने केतु का यूटिलाइजेशन करोगे उसी तरीके से आप अपने आगे आने वाले जनरेशन्स को बनाओगे। तो मेक श्योर केतु को प्रॉपरली यूटिलाइज करो। जो जो मैंने रेमेडीज़ बताई हैं, बुजुर्गों की सेवा करना गुप्त रूप से कीजिए, अपने ज्ञान को अपने पास ना रख के दूसरों को बांटिए। केतु astrology है, केतु आपका रहस्यमयी ज्ञान है, ऑकल्ट बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए। अगर आप लोग 8th house के कारकों से परेशान हो, आपकी, आप ये सोच लो आपके हस्बैंड के पास पैसे नहीं बचते, ससुराल में आपकी एकदम बनती नहीं है, आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स उथल पुथल मची हुई है, आप आ, मतलब कहते हैं ना सेटल ही नहीं हो पाते हैं, बहुत ज़्यादा कांस्टेंट ट्रांसफॉर्मेशन चल रहे हैं आपकी लाइफ में, एक चेंज के बाद दूसरा चेंज, दूसरे के बाद, और एकदम सडन आते हैं, because Ketu is also suddenness. अचानक से जो चीज़ें होती हैं वो केतु करते हैं, सडनली कर देते हैं, आपको पता नहीं चलता, पता ही नहीं चला और चीज़ें हो गई, वो केतु है। 8th house भी सेम है, पता ही नहीं चला और चीज़ें हो गई। अगर वो सारी चीज़ों से बहुत ज़्यादा आप परेशान हो तो please get into the astrology, get into the occult field, start studying, start reading, know about the mysteries of universe and you will find a lot of relief in your life. क्योंकि आपका जन्म ही किसी चीज़ की शोध करने के लिए हुआ है, किसी ज्ञान को ढूंढने के लिए हुआ है, चाहे वो मंत्र शास्त्र हो, चाहे आप मंत्र साधना करें। तंत्र साधना लोग बहुत गलत तरीके से लेते हैं, तो I would not take that name. Tantra is the best way to reach to the particular deity. आप जिसको, जैसे मैं माँ काली की पूजा करती हूँ, tantra is the best way to attain that stage. लेकिन तंत्र को लोग बहुत गलत तरीके से यूज करते हैं। दूसरा, आपको एक चीज का खास तौर से ध्यान रखना है, केतु जड़े हैं, 8th house सीक्रेसी है। आप जो साधना कर रहे हो, अब देखो आप ज्ञान दूसरों को दो, लेकिन आप जो साधना कर रहे हो, चाहे वो मंत्र साधना हो या कोई भी तरीके की साधना हो, you are not suppose to share with everyone, क्योंकि वो 8th house के भी कारक तत्व उसमें शामिल हैं। अब केतु साधना भी है, बहुत गहरी जो साधनाएं करते हैं ना लोग, चले जाते हैं मंत्र साधना में, मंत्र जाप, मंत्र जाप में। मैंने देखा है, एक मैं जानती हूँ किसी को, वो एक दिन में दस हजार मंत्र जाप करते हैं। मंत्र छोटा है, बहुत छोटा है, बीज मंत्र है, but ten thousand times he chants that mantra. उनको सुबह से लेकर के शाम के साढ़े तीन चार बज जाते हैं वो प्रोसेस कंप्लीट करने में, but he has to do because he is into tantra. चार बजे के बाद फिर उनको जो भी करना है वो करते हैं, अपनी पूजा पाठ है लोगों के लिए, लोगों का हाथ देखना, उनकी कुंडली देखना, कुछ भी करना, वो, वो कुछ भी जो भी उनके सिस्टम है, हिमाचल में रहता है, तो वो, वो चीज़ें सारी करते हैं। लेकिन शाम के चार बजे तक वो सिर्फ और सिर्फ अपनी मंत्र साधना में रहते हैं। ये गूढ़ साधना है, उन्होंने बता दिया। लेकिन जिसका 8th house में, that person is not suppose to share that. ये चीज़ें आप लोगों को ध्यान रखनी है। और अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना है। जय माँ काली।